चौथा Test मैच पहला दिन और भारतीय टीम 24 रनों पर एक विकेट गंवा चुकी है। उससे पहले इंग्लैंड की टीम 205 रनों पर ऑल आउट हो गई थी। क्या थे वो सही डिसीजंस जिसकी वजह से भारतीय टीम का पलड़ा थोड़ा सा भारी है, उस पर हम चर्चा करेंगे। आप देख रहे हैं ESPNcricinfo, सही है decisions powered by mutual fund सही है। मेरे साथ जुड़ गए हैं Sanjay Manjrekar. संजय, पहला डिसीजन तो हमने लिया है और ये लगता है थोड़ा सा फोर्स्ड डिसीजन था भारत की तरफ से, क्योंकि जसप्रीत बुमराह को पर्सनल रीजंस की वजह से जाना था, उनकी जगह मोहम्मद सिराज आते हैं। दो विकेट तो लेते हैं लेकिन दो बहुत ही अहम विकेट।
सही है डिसीजन इसलिए था क्योंकि उनके पास ऑप्शन भी था, चॉइस भी था उनके पास कि उमेश यादव को खिलाए, ज्यादा एक्सपीरियंस, ज्यादा सीनियर, और उमेश यादव भारत में बहुत ही अच्छा उनका रिकॉर्ड रहा है।
हम्म। हम्म।
तो ये एक बहुत ही कठिन एक चॉइस था और उन्होंने बिल्कुल सही चॉइस किया मोहम्मद सिराज को लेके, क्योंकि सिराज के पास सिर्फ एक ही ट्रिक नहीं है, उनके पास काफी वेज है विकेट्स निकालने के। इसलिए मुझे लगता है कि जब सिराज को लिया उमेश यादव के पहले तो वो एक बिल्कुल सही है डिसीजन था।
दूसरा सही है डिसीजन, और ये अब थोड़ा सा ट्रेंड भी बन रहा है संजय, पिछले Test मैच में भी हमने देखा था वो ये कि अक्षर पटेल पहले आ रहे हैं नई गेंद के साथ बनस्बत रविचंद्रन अश्विन के खिलाफ। क्या इसके पीछे ये भी कारण हो सकता है कि दो राइट हैंडर्स थे इसलिए आप उनको भी पहले लेकर आए?
जी हाँ, और क्या हो रहा है कि अक्षर पटेल की जो अंदर वाली गेंद है जो अंदर आती है वो बहुत ज्यादा, वो सिक्सटी परसेंट एक्चुअली उनकी विकेट लेग बिफोर है, तो वो एक मौका दे रहा है विराट कोहली उनको। जब तक बॉल न्यू होती है स्किड भी होने के चांसेस ज्यादा होते हैं। अश्विन न्यू बॉल के साथ भी बहुत अच्छे हैं, लेकिन अभी कंपैरिजन अगर, अगर आप करें तो अक्षर पटेल शायद ज्यादा विकेट टेकिंग अब हो गए हैं जब बॉल हार्ड होती है। और दूसरी चीज ये भी थी कि आज सीम बॉलर्स के लिए पहले सेशन में थोड़ी बहुत मदद थी और सिराज ने काफी अच्छी गेंदबाजी की और दो सीमर्स भारत ने लिए थे, तो उनको भी काफी मौका दे रहे थे विराट कोहली। जब तक पिच में थोड़ा सा हल्का सा मॉइस्चर है, इसके वजह से अश्विन का एंट्री जो है, इनकी जो एंट्री हो गई इनिंग्स में वो काफी लेट, और अक्षर पटेल ने तब तक शायद मुझे लगता है आठ दस ओवर ऑलरेडी डाले थे।
हम्म, छठे ओवर में अक्षर पटेल को लेकर आए कप्तान विराट कोहली। आगे चलकर उन्होंने कुल 26 ओवर डाले और 4 विकेट भी चटकाए। बहुत बहुत शुक्रिया संजय हमारे साथ चर्चा करने के लिए। तो आप देख रहे थे ESPNcricinfo, सही है decisions powered by mutual fund सही है।